दोस्तों, बात करते हैं नीच के बृहस्पति के बारे में। अब जब गंगा घाट पे आए हैं और थोड़ा नदी का नज़ारा ले रहे हैं तो मुझे याद आया कि बृहस्पति के बारे में अगर थोड़ा और विचार करें तो बेटर रहेगा। बृहस्पति नीचस्थ कहाँ होते हैं? मकर राशि में। अच्छा, मकर राशि एक ऐसी राशि है जो जल और पृथ्वी के समागम की राशि है। एक ऐसी राशि जहाँ पे पृथ्वी तत्व भी है और जल भी है, जैसे ये आप नदी का तट देख रहे हैं। और एक और चीज़ ये समझने वाली है कि मकर राशि कर्म की राशि भी है। वो कर्म भूमि को दर्शाती है, वो कर्म क्षेत्र को दर्शाती है। और वहाँ पे बृहस्पति जो ज्ञान के कारक है वहाँ नीचस्थ होते हैं, क्योंकि वो कर्म क्षेत्र को दिखाते हैं, वो शनि का जोन है, वो जुपिटर का जोन नहीं है। लेकिन इससे फ़र्क क्या पड़ेगा आपके जीवन में, क्या फ़र्क पड़ेगा? देखिए, सबसे पहले ये होता है कि जुपिटर जब debilitated हो जाते हैं, नीचस्थ हो जाते हैं, तो गुरु के कारकत्व में कमी आती है। मतलब आपको टीचर्स के साथ कनेक्शन बिठाने में प्रॉब्लम आती है, गुरु का ज्ञान प्राप्त करने में दिक्कत होती है, गुरु प्राप्त होने में दिक्कत होती है। यही नहीं, कई बार हम अप्रिशिएट करना भूल जाते हैं, कई बार हम अपने गुरु को वो रिस्पेक्ट देना भूल जाते हैं। इसका एक और तात्पर्य यह है कि शायद पिछले जन्म में जुपिटर यानी कि गुरु से रिलेटेड कोई कर्म खराब हुआ है, जिसकी वजह से इस जन्म में बृहस्पति की कृपा कम प्राप्त हो रही है, नीचस्थ हैं बृहस्पति। और ये एक और बात बताता है कि सतत परिश्रम करना आवश्यक है। जिस तरीके से नदी का जल पृथ्वी के पास आकर के मिलता है, दो ऐसे तत्व जो आपस में घुल मिल नहीं सकते लेकिन फिर भी एक दूसरे को बांध करके चलते हैं। पृथ्वी के दो जो किनारे हैं वो नदी के प्रवाह को रोक करके चलते हैं। उसी प्रकार से आपके जीवन में आपको अपने मानसिक वेग और प्रभाव को, मानसिक जो आपकी जो ड्यूरेशन, जो जो फ्लो चलता है, उसको भी रोक के रखना पड़ेगा एक्सपीरियंस के साथ। यहाँ पे शनि का प्रभाव अच्छा होना कुंडली में आवश्यक है। शनि अगर अच्छे हैं तो जीवन में और ज़्यादा सक्सेस प्राप्त होती, और ज़्यादा उन्नति मिलती है। अहंकार बिल्कुल ना करें, क्योंकि बृहस्पति कई बार ज्ञान का अहंकार दे देते हैं। और ख़ासकर मकर राशि में जब व्यक्ति किसी के ज्ञान को एक्सेप्ट नहीं करता तब उसके साथ अहंकार और सर चढ़ के बोल सकता है। तो यहाँ पे आपको ये भी देखना है कि आपका सूर्य के द्वारा आपके कुंडली में पितृदोष तो नहीं है। इन छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में बृहस्पति देव ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर पाएंगे, ज़्यादा अच्छी कृपा आपको मिलेगी। बृहस्पति के बीज मंत्र उनके दान तो करने ही होंगे, लेकिन उसके साथ साथ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप अपने ज्ञान का प्रदर्शन कम करें, दूसरे के ज्ञान को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करें, ज्ञान को बांटें, ज्ञान से ज्ञान को बढ़ाने की कोशिश करें। लाइब्रेरी जाएं, घर में लाइब्रेरी बनाएं, बुक्स पढ़ें, टीचर्स और मेंटर्स का मेंटर्स की रिस्पेक्ट करें। और जैसे नदी सतत फ्लो करती रहती है लेकिन अपना तट कभी नहीं छोड़ती, उसी तरीके से अपने बाउंड्रीज़ को समझ करके लिमिट में रह करके आगे बढ़ने के लिए सदैव परिश्रम करते रहें। एक विचार था, सोचा आपके सामने रखूं। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक मैं आपका दोस्त punneit, नमस्ते।